हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back our official YouTube channel youth competition time. साथियों, यूथ कंपटीशन के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। साथियों, एक नए वीडियो और एक नए ऑफिशियल अपडेट के साथ आपके सामने आ रहे हैं। जी हाँ साथियों, ये जो मैं ऑफिशियल अपडेट आपके लिए लेकर के आता हूँ, ये डेली के पर्पज पे मैं एक एक ऑफिशियल अपडेट आप लोगों के लिए लेकर के आता हूँ, जो कि आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन से रिलेटेड होता है कि कौन कौन से एग्जामिनेशन कंडक्ट होने वाले हैं, किसका किसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है, किसका किसका एडमिट कार्ड आ गया है, इन तमाम फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस से रिलेटेड मैं एक एक आपके लिए वीडियोस लेकर के आता हूं। साथियों, आज उसी के कड़ी में एक और वीडियो मैं लेकर के आया हूं, जो कि किसके लिए आया है, जो कि साथियों नर्स बहनों के लिए आया है। और ये कहां से आया है, तो साथियों आप सभी को पता होगा कि केजीएमयू, केजीएमयू का नाम आप सभी लोगों के द्वारा सुना गया होगा। और उसी केजीएमयू से क्या निकाला गया है, एक जॉब अपॉर्चुनिटी निकाली गई है। और साथियों मैं आपको बता दूं कि ये नर्स के लिए इतनी बड़ी वैकेंसी निकाली गई है Lucknow King George Medical University Lucknow के द्वारा बारह सौ इक्यानवे पोस्ट के लिए यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट किया गया। हम एक एक फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस को आपके सामने यहाँ पे रखने वाले हैं कि किस किस टाइप का यहाँ पे डिग्री आपसे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की डिमांड की जा रही है, इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा, इसमें कितना फीस आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का लगेगा, साथ ही साथ हम इसमें सिलेबस को भी डिस्कस करेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपको सिलेबस भी पता चलेगा, आपको इसका एसेंशियल क्वालिफिकेशन भी पता चलेगा, साथ साथ इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से होगा, लास्ट डेट क्या होगा, एज रिलैक्सेशन क्या होगा, किसको कितना सीट प्रोवाइड किया गया, ओबीसी को कितना प्रोवाइड किया गया, जनरल को कितना प्रोवाइड किया गया, एससी एसटी को कितना प्रोवाइड किया गया, इन सभी के सभी फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस पे हम मैं एक एक पॉइंट पे आपसे यहाँ पे बात करने वाला। तो साथियों हम डायरेक्ट बोर्ड पे आते हैं और एक एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बारे में हम देखते हैं। देखिए साथियों, ये जो आपके पास आया है इसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं। मैं पेन ले लेता हूं। देखिए ये जो आया है साथियों, ये किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी से आया है। कहां से आया है, तो मैंने इसके बारे में ऑलरेडी आपको डिटेल में एनालिसिस करा दिया है कि ये कहां से आया है। ये केजीएमयू, इसको शॉर्टकट में केजीएमयू के नाम से, केजीएमयू के नाम से जानते हैं। किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी कहां, उत्तर प्रदेश लखनऊ से ये आया है। और उत्तर प्रदेश वालों, आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड किया जा रहा है। कहां से, तो केजीएमयू से। कह रहा है जनरल एंड बैकलॉग रिक्रूटमेंट की बात कर रहा है। मींस कि जो जनरली तो बैक आपका रिक्रूटमेंट होना ही है, जो बचा हुआ बैकलॉग का मतलब जो कि किसी ईयर निकाला गया था वैकेंसी, बट किसी भी कारणवश वो वैकेंसी फिल नहीं हो पाई, तो उस वैकेंसी को भी इसमें क्या कर दिया गया, इस वैकेंसी को भी, पुराने वाली वैकेंसीज को भी इसी में ऐड कर दिया गया। ये आपका हो गया बैकलॉग। यहाँ पे general and backlog recruitment for the post of nursing officer, यहाँ पे आप आपके ध्यान देने लायक यही बात है। ये किसकी बात कर रहा है साथियों, तो nursing officer की बात कर रहा है। और इसी nursing officer के पोस्ट के लिए क्या निकाला गया, यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटी निकाला गया है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा 2023 में।
कैसा आपका एग्जामिनेशन कराया जाएगा साथियों, तो आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा और कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जामिनेशन कराया जाएगा। जैसे कि आप लोग ऑनलाइन एग्जामिनेशन देते हैं, एज यूजुअल ऑनलाइन एग्जामिनेशन इसका भी कंडक्ट करवाया जाएगा। अभी मैं बताऊंगा कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन का जो मीडियम होगा आपका, क्या हिंदी होगा कि इंग्लिश होगा। तो मैं आपको यहाँ पे ये भी बता देना चाहता हूँ कि जो भी आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा वो बाइलिंगुअल होगा, हिंदी में भी होगा साथ साथ इंग्लिश में भी होगा। अभी अथेंटिसिटी के साथ मैं यहाँ पे रीड आउट करूंगा और आपको वो चीजें दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पे सबसे बड़ी बात लिख रहा है, करा online application form will be displayed shortly on KGMU website. इसका फॉर्म आपको कहां पे शो कर रहा है, तो जो ये किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी की Website है उसी Website पे आपको सर्च कर, सर्च करना है और वहीं पे देखना है। Please visit the KGMU website continuously W W dot K G M U dot O R G, यही इनका ऑफिशियल Website है। और आपको फॉर्म भी अगर फिल करना होगा तो आप किसी और साइट पे नहीं भटकेंगे, आप यूपी ट्रिपल एस सी के साइट पे नहीं जाएंगे, आप डायरेक्ट कहां जाएंगे, आप डायरेक्ट इसी केजीएमयू के ऑफिशियल Website पर जाएंगे और वहीं पे आपको लिंक प्रोवाइड किया गया और उसी लिंक को आप क्या करेंगे, उसी लिंक के माध्यम से आप अपने फॉर्म को रजिस्टर कर सकते हैं। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं इसमें क्या इसेंशियल फैक्ट आपके लिए शो कर रहा है। एक एक फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस को आपके सामने मैं यहाँ पे रखने वाला, जो कि आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। King George Medical University Uttar Pradesh Lucknow online application for citizen for the citizen for India, citizen for India for selection through online computer based test की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, तो भारत का कोई भी नागरिक इस फॉर्म को क्या कर सकता है, इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। और उसका एग्जामिनेशन कैसे कंडक्ट करवाया जाएगा, तो साथियों आप लोगों ने देख लिया कि सीबीटी बेस्ड मींस की कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन उनका कंडक्ट करवाया जाएगा। साथ ही साथ कर रहा है किसके लिए, nursing officer previously known as sister grade second, जिसको कि हम लोग नर्स में सिस्टर के नाम से जानते थे, सिस्टर सिस्टर हम लोग जाते थे तो नर्स में नर्स को सिस्टर ही कहा जाता है। तो कह रहा है कि nursing officer previously known as sister grade second का ये क्या दिया जा रहा है, ये जॉब अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड किया जा रहा है। अंडर एडवर्टाइजमेंट नंबर 16 गैर सरकारी गैर शिक्षित नियुक्ति एवं चयन अनुभाग 2023 डेटेड बाईस छह दो हजार तेईस for the general recruitment and advertisement number 15 गैर शैक्षिक नियुक्ति एवं एवं चयन अनुभाग 2023 डेटेड बाईस छह दो हजार तेईस backlog recruitment of the King George Medical University Uttar Pradesh की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है साथियों, तो यहाँ पे बता दिए कि जो बैकलॉग वैकेंसीज थी उस बैकलॉग वैकेंसीज को भी हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे कंसीडर कर रहे हैं, और जो जनरल वैकेंसी जो हमारी नई वैकेंसी है साथ साथ में जो भी हमारी बैकलॉग वैकेंसी है दोनों को मैं क्लब करके एक नया वैकेंसी यहाँ पे क्या कर रहा हूं आपके सामने जारी कर रहा हूं। तो एक एक पहलुओं पे आप क्या करते रहे चलिएगा, ध्यान दे चलिएगा। स्पेशल नोट्स की बात कर रहा है कि स्पेशल नोट में क्या कहा जा रहा है, एक एक फैक्ट को मैं आपको समझाऊंगा। मैं उड़ता हुआ गेम नहीं खेलूंगा कि मैंने ये आपको दिखाया फिर चले आगे, नहीं, एक एक चीज को आपको समझना है। कर रहा है no application fee will be accepted after the mention in the above advertisement till the last date of submission. कह रहा है कि ऐसा नहीं है कि जो हमने डेट दिया है उसी डेट के बीच में आपको फॉर्म फिल करना है। ऐसा नहीं कि आप अगले महीने में करेंगे फॉर्म फिल, कहेंगे नहीं हम अगस्त तक दिया है, नहीं मैं सितंबर में फॉर्म फिल करूंगा, तो ये आपका मान्य नहीं होगा। अगर लास्ट डेट दिया गया है तो उसी लास्ट डेट पे आपको क्या करना है, उसी लास्ट डेट पे आपको फीस भी पेमेंट करना है और वही आपका लास्ट भी डेट होगा। तो लास्ट डेट की अगर हम बात करते हैं तो क्या रखा गया साथियों, तो लास्ट डेट जो आपका रखा गया है वो 10 अगस्त रखा गया। क्या रखा गया साथियों, तो 10 अगस्त आपका लास्ट डेट रखा गया। और इसी 10 अगस्त को क्या करना है, यही लास्ट डेट है फीस पेमेंट करने का भी, और यही लास्ट डेट है आपके फॉर्म का रजिस्ट्रेशन क्लोज होने का भी। तो लास्ट डेट आपने यहां पर देख लिया। The application will not be not be able to print out his her application unless his examination fee is adjusted by the bank. अगर आपका बैंक में जब तक पैसा नहीं पहुंचेगा तब तक आपके फॉर्म को क्या किया नहीं जाएगा, यहाँ पे प्रिंट आउट करके यहाँ पे नहीं प्रोवाइड किया गया। Candidate are advise to visit KGMU medical university website for the detail schedule of the examination and application process for applying the post under the general and, uh, general and backlog recruitment के बारे में। तो आपको कहीं भी भटकने की आवश्यकता नहीं है, मैं एक एक फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस को आपके सामने यहाँ पे रखने वाला हूं। देखते चलिए, बस आप लोग वीडियो पे बने रहिए और एक एक चीजों को आप ऑब्जर्व करते चलिए जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उन सभी फैक्ट को हम यहाँ पे बताएंगे। अब देखिए थर्ड वाला आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखिए ये वाला जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये फोर्थ नंबर वाला आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं पे बता रहा है the medium of computer based examination will be Hindi, English and Hindi, Hindi language. सिर्फ दो ही लैंग्वेज में आपका पेपर कराया जाएगा, जो कि ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया कि आपका ये पेपर जो होगा ये बोथ लैंग्वेज में होगा, हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में भी होगा। और कैसा होगा, तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका कंडक्ट करवाया जाएगा, English and Hindi language only. Information required for candidate और online. Only application should be applicable for applying under the above advertisement. The application sent through any other means will not be accepted. अगर आपसे ऑनलाइन एप्लीकेशन डिमांड किया जा रहा है तो आपको सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन ही एप्लीकेशन फिल किया जा रहा है, ऑफलाइन आपको नहीं फॉर्म फिल करना है। ये नहीं कहेंगे कि मैं तो लखनऊ में ही रहता हूं, मैं तो ऑफलाइन ही फॉर्म फिल करूंगा, तो वो वहां पे आपके फॉर्म को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। क्या किया जाएगा, आपके फॉर्म को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ऑनलाइन मांगा जा रहा है तो ऑनलाइन ही फॉर्म आपसे यहाँ पे लिया जाएगा। देखिए कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में बताया रहा है, fill detail of the online form के बताया, अपलोडिंग कैंडिडेट का फोटो, सिग्नेचर, डॉक्यूमेंट्स एंड तमाम चीजों के बारे में यहाँ पे बता रहा है। अब मैं आगे चलता हूं और आपको एक एक चीजों को मैं यहाँ पे बताता हुआ चल रहा हूं। देखिए साथियों, अब यहाँ पे आइए टेबल नंबर फर्स्ट की हम बात करते हैं। Table number first for the general recruitment की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, तो जनरल रिक्रूटमेंट है। देखिए जनरल रिक्रूटमेंट की अगर हम बात करते हैं तो advertisement number two be mention in the application form. Name of the post की हम बात करेंगे कि कौन सा पोस्ट है, number of the vacant post category general means की कैटेगरी वाइज की किस किस कैटेगरी को कितने नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है। अनरिजर्व को कितना प्रोवाइड किया जा रहा है, ओबीसी को कितना प्रोवाइड किया जा रहा है, ईडब्ल्यूएस को कितना प्रोवाइड किया जा रहा है, एससी एसटी को कितना प्रोवाइड किया जा रहा है, अगर कोई सर्विसमैन है उनको कितना प्रोवाइड किया जा रहा है, या फिर कोई पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो उनको कितना प्रोवाइड किया जा रहा है। हर एक चीज को हम यहाँ पे एनालिसिस करेंगे। तो यहाँ पर देखिए एससी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे 268 की बात कर रहा है, एसटी की बात करते हैं तो 26 की बात करता है, ओबीसी की 344, ईडब्ल्यूएस की 128 और अनरिजर्व की 510 की बात कर रहा है। टोटल 1276 पोस्ट के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। मींस कि दोनों पोस्टों को क्या कर दिया गया, क्लब कर दिया गया है। <coughs> आप लोगों ने यहाँ पे इसको एनालिसिस कर लिया, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट था। यहां पर दे रहा एडवर्टाइजमेंट नंबर 16 गैर शैक्षिक नियुक्ति एवं चयन अनुभाग 2023 डेटेड 22/6/2023 nursing officer की बात कर रहा है। तो आपने इसको भी देख लिया कि कितने कितने नंबर ऑफ पोस्ट किसके किसके लिए जारी किया गया। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं और आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अब यहाँ पे बैकलॉग वैकेंसीज को आप लोग क्या करेंगे, अभी तक तो आप लोगों ने जनरल वैकेंसीज को ऑब्जर्व किया, अब हम बैकलॉग वैकेंसीज की बात करते हैं। ये भी नेम ऑफ द पोस्ट की बात करते हैं, number of the vacant post category wise की हम बात करते हैं। ये किसकी बात कर रहा है, table two of backlog recruitment, जो कि किसी वर्ष निकाला गया था लेकिन सक्षम कैंडिडेट न मिलने की वजह से या किसी भी कारणवश इस सीट को नहीं फिल किया गया, तो ये आपका बैकलॉग हो गया। एससी के लिए यहाँ पे कितना है आपके पास, तो एससी के लिए यहाँ पे पूरा तीन पोस्ट यहाँ पे, हाँ ग्यारह पोस्ट दे रहा है, एसटी के लिए एक भी नहीं, ओबीसी के लिए चार है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक भी नहीं और अनरिजर्व के लिए एक भी नहीं। यहाँ पे आप टोटल देखेंगे तो आठ पंद्रह पोस्ट आपको देखने के लिए मिल रहा है। कितने पोस्ट की बात कर रहे हैं साथियों, तो टोटल के टोटल यहाँ पे पंद्रह पोस्ट बैकलॉग वैकेंसीज आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो आप एक एक चीज को आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एक एक चीज को आप यहाँ पे एनालिसिस करते हुए चलिए। आगे फिर चलते हैं, आगे देखते हैं आपके लिए क्या यहाँ पे शेयर किया जा रहा है। अभी मैं आपको एक एक चीज को यहाँ पे यहाँ पे शो करूंगा। अब जनरल कंडीशंस को आप देख लीजिए कि जब आप फॉर्म को फिल करेंगे तो आपसे उत्तर प्रदेश सरकार और किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी आपसे कुछ ना कुछ तो पैसा चार्ज करेगी ना। अब वो कितना पैसा चार्ज करेगी, तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है, the application fees is not refundable in any circumstances and the amount is an under. Means कि अगर आपने एक बार फॉर्म फिल कर दिया और फॉर्म फिल करने के बाद आपको लग रहा है कि मैं एलिजिबल कैंडिडेट नहीं हूं या मुझे फॉर्म नहीं फिल करना था, मैं अपना फॉर्म कैंसिल करना कर मैं अपना पैसा वापस लेना चाहता हूं, तो ऐसा कतई आप नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। ये बात यहाँ पे इन्होंने लिखा है। अब देखिए सीरियल नंबर की हम बात करेंगे, कैटेगरी की बात करेंगे, एप्लीकेशन फीस की बात करेंगे, साथ ही साथ जीएसटी की बात करेंगे, total rupees in Indian rupees की हम बात करेंगे। तो अनरिजर्व के लिए एक हजार रुपया रखा गया है, जीएसटी एक सौ अस्सी रुपया, तो ग्यारह सौ अस्सी रुपया फीस आपका लगेगा जनरल भाई साहब। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की हम बात करते हैं तो इनसे भी ग्यारह सौ अस्सी रुपया चार्ज किया जाएगा। यहीं पे हम एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की बात करते हैं तो एक सौ आठ रुपए इनसे जीएसटी लिया जाएगा और छह सौ रुपए इनका फीस, तो पूरा सात सौ आठ रुपए इनसे क्या किया जा रहा है, इनसे सात सौ आठ रुपए चार्ज किया जा रहा है। और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नोटिस था जिसको कि आपको देखना जानना जरूरी होता है। आगे चलते हैं, आगे एक एक चीजों को हम देखेंगे। अब हम चलेंगे वहां पे जहां पे आपका क्या है, जहां पे आपका सिलेबस है कि आपका किस टाइप का एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा, आपके एग्जामिनेशन में क्या क्या चीज आएगी। अगर हम बात करते हैं साथियों एज लिमिट की, किसकी बात करते हैं, एज लिमिट की।
अगर हम एज लिमिट की बात करते हैं तो एज लिमिट में क्या होगा, अगर हम मिनिमम एज की बात करते हैं तो मिनिमम एज आपका 18 होगा और यही मैक्सिमम एज की अगर हम बात करते हैं तो मैक्सिमम एज यहाँ पे 40 रखा गया है। क्या रखा गया है, तो 18 मिनिमम आपका एज रखा गया और मैक्सिमम आपका 40 एज यहाँ पे रखा गया और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नोटिस था। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि क्या दे रहा है। अगर आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए तो आप क्या करेंगे, आप एज रिलैक्सेशन के कॉलम को भी बाय द टाइमिंग आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि क्या इसेंशियल क्वालिफिकेशंस की अगर हम बात करते हैं। अब ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट चीज होता है ये यूथ कंपटीशन टाइम है साथियों, ये YCT परिवार है और ये YCT परिवार इंपॉर्टेंट चीज को बिल्कुल भी छोड़ने का काम नहीं करता है। अब एक एक चीज आपको यहाँ पे क्या करना है, एक एक चीज को अब आपको ध्यान से देखना है क्योंकि ये आपके एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट है। एडवर्टाइजमेंट नंबर को आप लोगों ने बार बार देख लिया, नेम ऑफ द पोस्ट को देख लिया, ग्रुप की बात करते हैं, इसेंशियल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की हम बात करते हैं कि आपने किस टाइप का पढ़ाई किया होगा कि इस फॉर्म को क्या कर सकते हैं, आप फिल कर सकते हैं। तो इसके इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को हम देखते हैं, इसको थोड़ा सा और ऊपर कर लेते हैं जिससे कि पूरा का पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको यहाँ पे क्या होगा, आपको पूरा का पूरा यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे शो होगा। तो देखिए यहाँ पे अगर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं तो क्वालिफिकेशन आपके पास क्या होना चाहिए, तो क्वालिफिकेशन को आप ध्यान से देखिएगा, बीएससी ऑनर्स नर्सिंग में या तो आपने बीएससी किया हो या फिर बीएससी ऑनर्स आपने किया हो किसमें, नर्सिंग में। प्लेन बीएससी की बात कर नहीं कर रहे हैं, बीएससी नर्सिंग की बात कर रहे हैं, बीएससी नर्सिंग की बात कर रहे हैं from a Indian nursing council registered by the institute और यूनिवर्सिटी, और BSc post certificate post basic BSc nursing from an Indian nursing council recognise university, recognise institute और यूनिवर्सिटी की बात कर रहा है। थर्ड सेकंड वाले में बात कर रहा है registered as a nurse and midwife in state, state versus Indian council के अंतर्गत आपने क्या किया हो, रजिस्ट्रेशन कराया हो, तब आप क्या कर सकते हैं, तब आप इस फॉर्म को फिल कर सकती हैं। ये आपके लिए क्या है, ये आपके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात कर रहा है। सेकंड वाले क्वालिफिकेशन की तरफ हम चलते हैं। सेकंड वाले क्वालिफिकेशन में देखिए यहाँ पे और लगा करके रखा है और और वाले में क्या कर रहा है, सेकंड वाले में कर रहा है diploma in general nursing midwife from an Indian nursing council recognised by the institute board और काउंसिल की बात कर रहा है। सेकंड में registered as nurse and midwife, midwife in state Indian nursing council में। और थर्ड वाले में कर रहा है two year experience in a minimum fifty, fifty bedded hospital after acquiring the education qualification mention and two one above के अंतर्गत बता रहा है। अगर आपने टू वन के अंतर्गत किया है तो ये आपके पास क्या है, ये सभी के सभी इसेंशियल क्वालिफिकेशन है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन में क्या बताया जा रहा है, कर रहा है कि आपने बीएससी नर्सिंग किया हो या बीएससी में डिप्लोमा आपने किया हो, अगर नर्सिंग से रिलेटेड किसी भी प्रकार का अगर आपके पास डिग्री हो तो आपके पास क्या होना चाहिए, साथ ही साथ उसके सर्टिफिकेट भी होना चाहिए और क्या होना चाहिए, और आपको रजिस्टर्ड भी होना चाहिए। कहां पे रजिस्टर्ड होना चाहिए साथियों, तो ये जो इंडियन मिडवाइफ रजिस्टर्ड होना चाहिए nursing and midwife state and Indian nursing council में आपको क्या होना चाहिए, रजिस्टर्ड भी होना चाहिए। तब आप क्या कर सकते हैं, तब आप इस फॉर्म को धूमधाम से पूरे होशो हवास में आप लोग अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और ये आपके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन था और एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपके लिए क्या था, ये इंपॉर्टेंट एसेंशियल क्वालिफिकेशन था। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं क्या कह रहा है।
एप्लीकेशन फॉर्म की अगर हम बात करते हैं तो एप्लीकेशन फॉर्म साथियों आपका इसी Website पे क्या किया जाएगा, आपका एप्लीकेशन फॉर्म इसी Website पर जाकर के फिल किया जाएगा। आप फीस की बात कर रहे थे तो फीस को मैंने आपके सामने ऑलरेडी दिखा दिया था कि एक हज़ार रुपये लग रहा था और एक सौ अस्सी रुपये यहाँ पे क्या चार्ज किया था, यहाँ पे जीएसटी चार्ज किया जा रहा था और यहाँ पे एक सौ आठ रुपये इनसे जीएसटी चार्ज यहाँ पे किया जा रहा था। तो ये चीज आप लोगों ने ऑलरेडी यहाँ पे सीन कर लिया। अब आगे चलते हैं, अब यहाँ पे हम देखते हैं कि आपका क्या होगा एग्जामिनेशन में, क्या क्या चीजें आएंगी। आप लोगों को तो ये पता चल गया ना कि हाँ ये सारी चीजें आने वाली हैं और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका कंडक्ट होने वाला है। अब यहां पर देखिए कह रहा है computer based test for all candidate की बात करते हैं। अब सिलेबस भी तो देख लीजिए कि एग्जामिनेशन में क्या क्या आएगा। तो कह रहा है a computer based test will be held, CBT will be दो आवर्स का। कितने घंटे का आपका पेपर कंडक्ट करवाया जाएगा साथियों, तो दो घंटे का आपका पेपर यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा, दो घंटे का आपका एग्जामिनेशन होगा। अब देख लीजिए will be hundred marks और कितने नंबर का होगा, सौ मार्क्स का होगा। अब यहां पर देखिए सीरियल नंबर को देखिए, सब्जेक्ट को देखिए और टोटल मार्क्स को देखिए। अगर हम सीरियल नंबर की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, serial number one two three four five, यहां पे पांच सीरियल नंबर दिया है। Subject related to the post and the level of the qualification, क्या कर रहा है, नर्सिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कितने मार्क्स के, तो साठ मार्क्स के आपके नर्सिंग से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होंगे आपके सब्जेक्ट से वो पूछे जाएंगे। ठीक, सेकंड में कह रहा है जनरल इंग्लिश पूछा जाएगा, कितने मार्क्स का, तो दस मार्क्स का आपसे जनरल इंग्लिश पूछा जाएगा। थर्ड में रीजनिंग की बात करते हैं तो दस मार्क्स का आपका क्या पूछा जाएगा, दस मार्क्स का आपका रीजनिंग भी पूछा जाएगा। फोर्थ में जनरल नॉलेज की हम बात करते हैं तो दस मार्क्स का आपका जनरल नॉलेज भी पूछा जाएगा। मैथमेटिकल्स की बात करते हैं, मींस की एप्टीट्यूड, मैथमेटिकल एप्टीट्यूड की बात करते हैं तो दस नंबर का ये भी आपसे पूछा जाएगा। साठ नंबर का आपके कोर सब्जेक्ट से पूछा जाएगा, जो कि आपने बीएससी नर्सिंग में किया हो, आपने डिप्लोमा में किया हो, व्हाटएवर जो आपने किया होगा, तो उससे आपका साठ नंबर का रहेगा। बाकी ये चार सब्जेक्ट ऐसा है जो कि आपका पीछा कभी भी छोड़ने वाला नहीं है अगर आप कंपिटेटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं तो। साइंस आपका पीछा छोड़ने वाला है नहीं, मीन्स कि जिसमें जीएस हमारा पूरा आ जाता है, हमारा रीजनिंग छोड़ेगा नहीं पीछा, इंग्लिश छोड़ेगा नहीं पीछा, और क्या कहते हैं और जनरल इंग्लिश भी हमारा पीछा छोड़ने वाला है नहीं। तो ये चारों के चारों तो एज यूजुअल सब्जेक्ट है, यही आपका एक अलग सब्जेक्ट है और यही आपका क्या है, यही सारी सिलेबस के आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। और सभी के सभी एग्जामिनेशन कैसे होंगे तो आप देख सकते हैं सभी के सभी एमसीक्यू बेस्ड आपके एग्जामिनेशन होंगे, मींस की मल्टीपल चॉइस टाइप के आपके एग्जामिनेशन यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा और फाइनल मेरिट लिस्ट निकाला जाएगा और उसी फाइनल मेरिट लिस्ट के बिहाफ पे आपको क्या दिया जाएगा, आपको सिलेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा। अब आप कहेंगे कि इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट हो रहा है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की अगर हम बात करते हैं साथियों तो इसका ऑनलाइन जो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है, एप्लीकेशन की हम बात करते हैं, एप्लीकेशन इसका कब से स्टार्ट हुआ है, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन इसका जान जाइए कि आपका ये कब से हुआ है, तो बाईस जुलाई से इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है।
22 जुलाई 2023 से इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया गया है। साथ ही साथ अगर हम लास्ट डेट की बात करते हैं साथियों, तो लास्ट डेट मैंने आपको ऑलरेडी बता भी दिया है, जो कि कितना है, जो कि 10 अगस्त इसका लास्ट डेट रखा गया है। 10 अगस्त 2023 इसका लास्ट डेट रखा गया। और जो भी आप फॉर्म फिल करेंगे वो कैसा करेंगे, जो भी फॉर्म फिल करेंगे आप ऑनलाइन मोड में ही करेंगे, ये नहीं कि हम फॉर्म को हम ले जाके ऑफलाइन जमा करेंगे, ऐसा चीज तरह से आपको नहीं करना। तो जो भी हो सकता था हर एक फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस को आपके सामने रखने का डेफिनेटली प्रयास किया गया। कोई ऐसा फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस नहीं है जो कि आपको न शेयर किया गया होगा। आगे चलते हैं, देखते हैं आगे कुछ दिया तो बिल्कुल कुछ नहीं दिया है, पूरा का पूरा जो भी इंफॉर्मेशन था सभी के सभी इंफॉर्मेशन को आपके सामने रख दिया गया। और साथियों ये यूथ कंपटीशन परिवार है, अगर आपको इसके बाद भी लगता है कि कोई डाउट है तो आप क्या करेंगे, हमारा कमेंट सेक्शन ओपन होता है। क्या होता है साथियों, हमारा कमेंट सेक्शन ओपन होता है, आप कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करके कोई भी जेन्युइन चीजों को आप क्या कर सकते हैं, आप पूछ सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, कैसे प्रिपरेशन होगा, किस बुक से प्रिपरेशन होगा, तमाम फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन होगा आप इस पर कमेंट कर दीजिएगा, आपके कमेंट का मे बी रिप्लाई भी पॉजिटिवली दिया जाएगा। और साथियों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि जो भी डिजायरेबल कैंडिडेट है, जो भी हमारी नर्सें बहनें हैं, जिनको भी लगता है कि इस टाइप का जॉब उनके पास होना ही चाहिए, अगर उनके पास इस टाइप का क्वालिफिकेशन है तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में सर्कुलेट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप और फ्रेंड सर्कल में इसको सर्कुलेट करेंगे, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे क्या कर सकते हैं, इस वीडियो से जुड़ सकते हैं और अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं और अपने फॉर्म को फिल करके एक अच्छा सा सरकारी नौकरी पा सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।